नमस्कार मैं विश्वना चितर जी आज आपको गजल समराथ मेहनी असन सहाथ की कहानी सुराता हूँ इस कहानी को शुरू करने से पहले मुझे मशुहूर गायद जगजीत सिंग जी की कही वो बात यादा थी है जो खान सहाथ के बारे में कहते थे जगजीत सिंग जी कहते हैं कि मेहनी असन सहाथ जैसा गरजल समराथ नकभी हुआ है और नकभी लोगा सच है लिए कि मेहनी असन जैसा कोई दूसरा पंकार हो ही नहीं सकता मेहनी असन का जन्म 18 जुलाई 1927 को हुआ था राजस्थान के शहर जुझनू के एक गाउं लूना में वो पैदा हुए ये मेहनी हसन की शक्सियत ही है कि उनके जन्म से लेकर आज करीब सौ साल बाद भी उस गाउं की पहचान मेहनी हसन ही है गर में संगीत की बड़ी अच्छी परंपरा चली आ रही थी अबबा और चचा दुर्पत गाईकी से जुड़ हुए थे अबबा और चचा से पहले की और भी पीडियां संगीत से ही ताल्यों करती थी कहा जाता है कि महंदी हसन साहब सोलुई पीड़ी की नमाज़गी कर रहे थे महंदी हसन साहब का पहला पब्लिक परफोर्मेंस सिर्फ आठ साल की उम्र में भुआ था जहां उन्होंने अपने बड़े भाई के साथ दुरुपत गाया था इसके करीब बारह साल बाद देश की तस्वीर ही बदल गई देश अंग्रेजों से तो आजाद हो गया लेकिन उसके बाद विभाजन का दर्द सभी ने जहला हजारों लोग अपनों से बिछड़ गए बच्चे अनात हो गए तरासदी के इसी माहौल में महदी हसन का परिवार पाकिस्तान चला गया महदी हसन ने पैसों की दिक्कत के बावजूद रियाज नहीं छोड़ा आखिरकार उनकी महनत रंग लाई और उनके हुनर की बात पाकिस्तानी रेडियो के अफसरानों तक पहुँच गई वो 1952 का साल था जब रेडियो पाकिस्तान के लिए उन्हें गाने का मौका मिला रेडियो पाकिस्तान के करांची स्टेशन के अनवर इनायतुल्ला ने एक इंटर्व्यू में बताया कि एक हुआ जो कि थोड़े थोड़े गंजे रो रहे थे चमकीली आखो वाले शक्स ने जब घाना शुरू किया तो उन्हें ऐसा गाया ऐसा गाया कि वो महीं के वो कर रहे है ये थे महदी हसन साहिए धीरे धीरे महदी हसन ने गजल गायक के तोर पर अपनी पहचान बनाई फिर 1964 का साल आया जब फिल्म फिरंगी की एक गजल दुनिया के सामने आई गजल के बोल थे गुलों में रंग भरे बादे नौबहार चले चले भी आओ की गुल्शन का कारोबार चले फैस एमत फैस की इस गजल को राग जिजोटी में उनके भाई गुलाम कादिर ने ही कंपोस किया था अबिदा परवीन उन्हें संगीत के शेतर का टाइटेनिक फिगर बताती है लता मंगेशकर ने एक बार कहा था कि आप हसन सहब को सुने तो लगता है जैसे उनके गले में ईश्वर का वास है भगवान उनके लिए गाते हैं ये महदी हसन का सम्मान ही था कि भारत में हुए उनके कारिक्रम के दौरान सोनु निगम पूरे समय उनके पैरों के पास बैठ कर उन्हें सुनते रहे अपके हम बिचले तो शायद कभी खाबों मिले रफ्ता रफ्ता जैसी गजलों ने लोगों को मेंदी असन सहाब का दिवाना बादिया था उनके आवाज सीमाओं से परे हो गई थी वो घजल शेहनशाह घजल समराट कहलाने लगे थी दुनिया वर के घजल प्रेमियों ने उन्हें अपने सर मात्कों के बिचा लिया थी असी के दशक के आखरी सालों में उनकी तबियत ने साथ देना छोड़ दिया उन्होंने प्लेबैक सिंगिंग से दूरी बना ली उनके फेफलों ने साथ देना बिल्कुल छोड़ दिया था इसके बाद भी उन्होंने दो हजार नो में लता मंगेशकर के साथ मिलकर तेरा मिलना गाया इस रिकॉर्डिंग की खासियत ये थी कि महदी हसन ने अपना हिस्सा पाकिस्तान में रिकॉर्ड किया और लता जी ने भारत में दोनों ट्राक को मिक्स करके गाना तैयार हुआ संगीत महदी हसन साहब का ही था करिंग बारा साल तक वो बीमारियों से लड़ते रहे हैं आखरी वक्त में वो भारत आना चाहते थे अपने जन स्थान की मट्टी को देखना चाहते थे लता मंगेशकर जी दिलकुमार सहाब और अविताब इचल सहाब से मिलना चाहते थे अफसूस की बात ही है कि उनकी यह तमन्ना जो यह दिल में ही दब कर रहे गई और उससे भी बड़ा अफसूस ही है कि उन्हें वीजा तक मिल चुपा था लेकिन सीहत ने साहत नहीं दिया 13 जून 2012 को 12 बच के 22 मिनट और उन्होंने इस दुनिया को अलविदा कहती है नमस्ते मेरी रिक्वेस्ट है कि आप रागिरी के यूट्यूब चैनल को सब्स्क्राइब कीजिए हमारे इन वीडियो को लाइक कीजिए और फेस्बुक और ट्विटर के जरिये भी आप हमसे जूड सकते हैं नमस्ते मैं विश्वना चितर जी आज आपको गजल समराथ मेहनी असन साथ की कहानी सुनाता हूँ इस कहानी को शुरू करने से पहले मुझे मशुहूर गायद जग्जीत सिंग जी की कही वो बात यादा थी है जो खान साहब के बारे में कहते थे जग्जीत सिंग जी कहते थे कि मेहनी असन साहब जैसा ब्रजल समराथ नकभी हुआ है और नकभी लोगा सच है यह कि मेहनी असन जैसा कोई दूसरा पंकार हो ही नहीं सकता मेहनी असन का जन्म 18 जुलाई 1927 को हुआ था राजस्थान के शहर जुझनू के एक गाउं लूना में वो पैदा हुए ये मेहनी असन की शक्सियत ही है कि उनके जन्म से लेकर आज करीब सौ साल बाद भी उस गाउं की पहचान मेहनी हसन ही है गर में संगीत की बड़ी अच्छी परंपरा चली आ रही थे अब्बा और चचा दुर्बत गाईकी से जुड़ हुए थे अब्बा और चचा से पहले की और भी पीडियां संगीत से ही ताल्यों करती थी कहा जाता है कि मेंदी हसन साहब सोलुई पीडि की नुमाइदगी कर रहे थे मेंदी हसन साहब का पहला पब्लिक परफोर्मेंस सिर्फ आठ साल की उम्र में भुआ था जहां उन्होंने अपने बड़े भाई के साथ दुर्पत गाया था इसके करीब बारह साल बाद देश की तस्वीर ही बदल गई देश अंग्रेजों से तो आजाद हो गया लेकिन उसके बाद विभाजन का दर्द सभी ने जहला हजारों लोग अपनों से बिछड़ गए बच्चे अनात हो गए त्रासदी के इसी माहौल में महदी हसन का परिवार पाकिस्तान चला गया उस वक्त महदी हसन साथ की अमर तकरीबन 20 साल गया जाहिर बटवारे के बाद खालात उनके अच्छे नहीं थे ऐसे मुष्किल वख्त में पाकिस्तान में भुजर बसर करना भी बहुत ही मुश्किल था मेंदिय औस साहब ने उस समय साइटी के दुखान पर तो रोजी रोटी के लिए कार, डीजल, ट्रैक्टर के मेकनिकों के काम दिने किया थै यह लग बात है कि जिस इनसान की कई पुष्टों ने संगीत में दिल लगाया है उसका दिल मशीन के कलपुर्जों में कहा लगने वाला था जाहे रहे महदी हसन साब का मन भी संगीत के बिना कैसे लग सकता था मेहदी हसन ने पैसों की दिक्कत के बावजूद रियाज नहीं छोड़ा आखिरकार उनकी मेहनत रंग लाई और उनके हुनर की बात पाकिस्तानी रेडियो के अफसरानों तक पहुँच गई वो 1952 का साल था जब रेडियो पाकिस्तान के लिए उन्हें गाने का मौका मिला ऐसा गाया ऐसा गाया की वो मही के वो कर रहे हैं यह थे महदी हसन साहिए धीरे धीरे महदी हसन ने गजल गायक के तोर पर अपनी पहचान बनाई फिर 1964 का साल आया जब फिल्म फिरंगी की एक गजल दुनिया के सामने आई गजल के बोल थे गुलों में रंग भरे बादे नौबहार चले चले भी आओ की गुल्शन का कारोबार चले फैस एमत फैस की इस गजल को राग जिजोटी में उनके भाई गुलाम कादिर ने ही कमपोस किया था अबिदा परवीन उन्हें संगीत के शेत्र का टाइटनिक फिगर बताती है लता मंगेशकर ने एक बार कहा था कि आप हसन सहब को सुने तो लगता है जैसे उनके गले में ईश्वर का वास है भगवान उनके लिए गाते हैं ये महदी हसन का सम्मान ही था कि भारत में हुए उनके कारिक्रम के दौरान सोनु निगम पूरे समय उनके पैरों के पास बैठ कर उन्हें सुनते रहे रफ्ता रफ्ता जैसी गजलों ने लोगों को महदी हसन सहाब का दिवान आवा दिया था उनके आवाज सीमाओं से परे हो गई थी वो गजल शेहनशाह गजल समराट कहलाने लगे थी दुनिया वर के गजल प्रेमियों ने उन्हें अपने सर्माठों के बिटा लिया था रफ्ता को मिक्स करके गाना तियार हुआ संगीत मेहदी हसन सहाब का ही था करिंग बारा साल तक वो बीमारियों से लड़ते रहे आखरी वक्त में वो भारत आना चाहते थे अपने जन्मस्थान की मट्टी को देखना चाहते थे लता मंगेश करजी दिल कुमार सहाब और अविता बच्चन सहाब से मिलना चाहते थे अफसूस की बात ही है कि उनकी यह तमन्ना जो यह दिल में ही दब कर रहे गई और उससरी बड़ा अफसूस ही है कि उन्हें वीजा तक मिल जुगा था लेकिन सीहत में साथ नहीं दिया 13 जून 2012 को 12 बच के 22 मिनट पर उन्होंने इस दुनिया को अलविदा कहती है नमस्ते मेरी रिक्वेस्ट है कि आप रागिरी के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए हमारे इन वीडियो को लाइक कीजिए और फेस्बुक और ट्यूटर के जरिये भी आप हमसे जूट सकते हैं थाइंक्यू